नमस्कार, आप देख रहे हैं India News Rajasthan और मैं हूं आपके साथ प्रियंका सारस्वत। कंकांचल और आदिबद्री पर्वत को खनन मुक्त कराने के लिए आत्मदाह की कोशिश करने वाले और आखिरी सांस तक लड़ने वाले संत विजयदास बाबा का निधन हो गया है। उन्होंने दिल्ली के सफदरगंज अस्पताल में आखिरी सांस ली। बता दें कि संत विजयदास ने दोनों पर्वतों को खनन मुक्त और वन क्षेत्र घोषित करने की मांग की थी। उन्होंने आत्मदाह की कोशिश करने के लिए खुद को आग भी लगाई थी। पहले संत विजयदास का जयपुर में ही इलाज चल रहा था, लेकिन बेहतर इलाज के लिए उन्हें गुरुवार को दिल्ली शिफ्ट किया गया, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। भरतपुर के डींग क्षेत्र में अवैध खनन की गतिविधियों को बंद करने की मांग को लेकर साधु संतों का यह आंदोलन पसोपा में पिछले डेढ़ साल से चल रहा था। प्रदेश सरकार के आश्वासन के बाद यह आंदोलन गुरुवार को खत्म हो गया था। वहीं बुधवार को साधु विजयदास ने आत्मदाह की कोशिश की थी। बता दें कि प्रदेश में खनन माफिया का आतंक बढ़ता ही जा रहा है। पिछले डेढ़ साल से मामले में कोई कार्रवाई नहीं होने पर विजयदास बाबा ने मजबूरी में आत्मदाह का कदम उठाया। अब देखना यह होगा कि साधु विजयदास के निधन के बाद सरकार क्या कदम उठाती है। खबर से अपडेट रहने के लिए India News Rajasthan को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।